ये मन ऐसा है जो एक क्षण को भी चुप नहीं रह सकता। नहीं कश्चित क्षणमपि जातु तिष्ठत्य कर्म कृत। छठवें स्कंद के पहले अध्याय का तिरपनवा श्लोक। ये गीता में भी है, तीसरे अध्याय का पांचवा श्लोक। एक क्षण को मन चुप नहीं रहेगा तो संसार में राग नहीं है, द्वेष नहीं है, तो मन कहेगा हमको काम बताओ। लो भाई, संसार में नहीं जाते हम, लेकिन हमको काम बताओ, हम खड़े नहीं रह सकते। साइकिल चलती रहे, उसको घुमा दो दाएं बाएं, अगर चलाना बंद किया तो गिर जाओगे। एक पंडित जी ने भूत सिद्ध किया, भूत, तो वो भूत उनको परेशान करने लगा, हर समय कहे पंडित जी काम बताओ। तो किसी आदमी का काम कितना होगा, वो पंडित जी सो जाए तो जगावे, पंडित जी काम बताओ। देखिए पंडित जी, मैंने आपको कहा था ना, हमको काम बताते रहना पड़ेगा, हम खाली नहीं बैठेंगे। तो पहले तो कह दिया पंडित जी ने हा हा हा, लेकिन अब उनका सोना मुहाल हो गया। वो गए एक महात्मा के पास, कहे महाराज हम तो अच्छे फंसे, वो भूत सिद्ध किया, वो कहे हर समय परेशान करता है कि हमको काम बताओ। तो उनने कहा ऐसा करो, एक बांस गाड़ दो और उससे कहो देखो जब तक काम न बतावें तब तक इसके ऊपर चढ़ो उतरो, चढ़ो उतरो, ऐसे किया करो। हाँ, ये चार लाख श्लोक बनाए वेदव्यास ने, तो उन्होंने कहा इसको लिखे कौन, चार लाख। तो गणेश जी को बुलाया और कहा महाराज आप लिखिए, मैं बोलता जाऊं। तो गणेश जी ने कहा कि भाई फिर देखो एक शर्त हमारी भी है, क्या? कि बोलना बंद नहीं होना चाहिए, हम लिखना नहीं बंद करेंगे। वेदव्यास ने कहा ये अच्छी मुसीबत है, तो खाना सोना हराम कर दिया इन्होंने, बोलते ही रहो बस। तो उनने कहा देखिए गणेश जी, एक शर्त मेरी भी है, क्या? कि श्लोक का अर्थ समझ करके ही लिखना होगा आपको। उन्होंने कहा हाँ मंजूर है।
तो चार लाख श्लोक में से आठ हज़ार आठ सौ श्लोक बड़े गंभीर अर्थ वाले बोले। यानी जब कोई आवश्यक काम हो वेदव्यास को तो वो गंभीर अर्थ वाला श्लोक बोल दे तो उसको सोचने लगे, गणेश जी, इसका मतलब क्या हो सकता है? इतने में अपना वो काम करिया में तो ये मन एक क्षण को चुप नहीं रह सकता तो संसार से राग और द्वेष न हो तो करे क्या मन? वो फिर जाएगा वहीं। तो राग हो, द्वेष हो, तब तो मन लगा रहेगा। राग भी न हो संसार से, द्वेष भी न हो, और मन एक क्षण को चुप नहीं रह सकता तो फिर पेंडिंग में तो रहेगा नहीं। इसलिए केवल वैराग्य होना असंभव। इसलिए वैराग्य के साथ साथ अनुराग करना होगा। भगवान से अनुराग। यहाँ से हटाओ और यहाँ लगाओ। क्यों हटाओ? बाय रीजन समझ कर। क्यों लगाओ भगवान में? समझ कर। वो गीता में लिखा है, रामायण में लिखा है, इसलिए नहीं। समझ कर। गुरु से समझो, खूब तर्क करो, समझो। जब बुद्धि में बैठ जाए, तब फिर आराम से लगेगा। इंपॉर्टेंस अगर रियलाइज़ करो तो देखो हमारे संसार में जिस सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंस रियलाइज़ करते हैं लोग तो सारी रात जागते हैं। विदेशों में रात में क्रिकेट होता है तो इंडिया वाले जिनको क्रिकेट की बीमारी है जोरदार, सारी रात जागते हैं, एक एक रन सुनते हैं। एक क्लबों में सट्टा खेलते हैं, रात रात भर जागते हैं। जिसका जिसमें अटैचमेंट है, और जब इंपॉर्टेंस नहीं रियलाइज करते तो यहाँ पर बैठे हुए आप लोगों में दिन में रो रहे हैं, कीर्तन हो रहा है इतने जोर जोर से, और बढ़िया नींद आ रही है। कल मैं धोखा दे करके दोबारा आया था देखने, तो सैकड़ों लोग सो रहे थे, दो चार नहीं। अरे घर छोड़ के आए हो साधना के लिए, भगवान ने इतनी कृपा की तुम्हारे ऊपर कि तुम्हारी बुद्धि घर छोड़ने की बनी, इतना बड़ा बनाव बन गया और यहां आके बैठ गए, लेकिन इंपॉर्टेंस नहीं रियलाइज किया एक एक क्षण का, इसलिए नींद आ रही। और कुछ महानुभाव, महाराज जी का लेक्चर खत्म हो गया, हाँ गए, हाँ अपन भी चलो, उठ के चल देते हैं। क्या करने आए हो? साधना करने। कहां जा रहे हो उठ के? अरे मटर गश्ती करेंगे, कुछ घूमेंगे, कुछ गप्पे करेंगे, कुछ। ये क्या है? हम काबिल हैं, बुद्धिमान हैं। बड़े बड़े बुद्धिमानों का हाल बता रहा हूं मैं। कल मैं इसीलिए चेक करने आए, देखा क्या करते हैं लोग, गायब है सैकड़ों। कोई नाश्ता कर रहा है, कोई गप्पे कर रहा है, कोई घूम रहा है। साधना के समय संसार में भी ऐसा कभी करते हो लापरवाही? स्कूल से निकाल दिए जाओ अगर ऐसा करो। ये मन शत्रु है, इसको मित्र मान रखा है हम लोगों ने, इसीलिए ये सब गड़बड़ी होती है। तो संसार से मन को हटाकर भगवान में लगाना होगा। एक सेकंड बाद नहीं, ये हटाया ये लगाया। वो रूप ध्यान वगैरह जो आप लोगों को बताया जाता है, जिसे आप लोग नहीं करते लापरवाही से, भगवान नाम ले रहे हैं फिर भी रूप ध्यान नहीं करते।
एक दूसरे को देख रहे हैं। स्त्री पुरुष देखा नहीं कभी? क्या देखते हो? अरे भगवान का ध्यान करो। यहां पर अभ्यास कर लोगे तो घर में काम आएगा वो अभ्यास। ये कमाने की जगह है, खूब कमा लो। जब गड़बड़ी होती है किसी शहर में तो गुंडे लोग लूटने में लगे रहते हैं, दुकानों से सामान जल्दी जल्दी लूट लो, अच्छा मौका है, फिर पुलिस आ जाएगी। ऐसे ही हम लोगों को सावधान होकर अपना भविष्य बनाना चाहिए। कल का दिन मिले न मिले, को जानाति कस्याद्य मृत्यु कालो भविष्यति। कौन जानता है कल का दिन अवश्य मिलेगा। एक बार युधिष्ठिर से एक ब्राह्मण लड़की की शादी के लिए सोना मांगने आया। युधिष्ठिर राजा थे, उन्होंने कहा देखो भाई आज मैं बहुत व्यस्त हूं, कल आना। वो बेचारा चला गया। भीमसेन को बहुत बुरा लगा कि अरे हम सामने खड़े थे, हमसे कह देते, ए भीम सोना दिलवा दे। अरे राजा को तो ऑर्डर करना है खाली, क्या वो स्वयं जाएगा सोना देने? भीमसेन ने ऑर्डर कर दिया प्राइम मिनिस्टर को बुला के खुशी मनाओ, आज बहुत बड़ा फंक्शन उत्सव है। प्राइम मिनिस्टर ने कहा क्या उत्सव है, क्यों है, ये तो बता ही नहीं। <laughs> क्या करना है हमको, ऑर्डर कर दिया उसने भी आगे। अब शहर में सजावट होने लगी, आतिशबाजी होने लगी। युधिष्ठिर ने देखा आज क्या बात है, न जन्माष्टमी है न रामनवमी है, ये काहे का उत्सव हो रहा है। बुलाया प्राइम मिनिस्टर को, ये क्या हो रहा है भाई? उन्होंने कहा हुजूर आपके भाई साहब ने कहा है। भीम को बुलाओ। क्यों भाई क्या है? अरे भैया आज तो बड़ी खुशी का दिन है, क्या है बोलना? आपने काल को जीत लिया। काल को जीत लिया? तेरा दिमाग तो सही है। हाँ भैया सही है, मैं पागल नहीं हूं। आपने उस ब्राह्मण से क्या कहा? कल आना। इसका मतलब आपको पता है कल आप रहेंगे।
और आप तो कह रहे थे कि एक क्षण का भरोसा नहीं है, आप ही ने लेक्चर में कहा था। सॉरी, गलती हो गई, बुलाओ उसको ब्राह्मण को। ये लापरवाही हम लोग जो करते हैं, ये लापरवाही इसीलिए करते हैं कि हमको ये विस्मरण हो जाता है कि अगला क्षण मिले ना मिले। अरे अभी हमारी उम्र क्या है, अरे पैदा होते ही कितने मर गए, मर रहे हैं, देख रहे हो? हाँ देख तो रहे हैं। तो फिर तुम तो दस साल के हो, बीस साल के हो, चालीस साल के हो, पचासी साल के हो गए कृपालु जी। अब तो समझो, ये लापरवाही छोड़ो। तो संसार से मन को हटाकर तुरंत लगाना होगा भगवान में। भगवान में लगाने का मतलब रूप ध्यान करना। लेकिन ऐसा करने पर भी मन पुराने अभ्यास के कारण भगवान से संसार में हट आएगा। जबरदस्ती आप बना रहे ठाकुर जी का मुख, नासिका, आंख, और मम्मी आ गई, बीबी आ गई, बेटा आ गया। ये जो आपके पुराने अभ्यास वाले लोग हैं तो ये आ जाएंगे बीच में। तो हमारा ध्यान करो जी, उधर कहां जा रहे हो? बड़ा जबरदस्त अभ्यास है आपका, अनंत जन्मों का। एक जन्म का ही अभ्यास इतना बलवान होता है कि 25 साल शराब पिया है, अब उससे कहो छोड़ दो, महाराज जी प्राण छोड़ सकते हैं, शराब नहीं छोड़ सकते। हाँ? <laughs> अरे चाय मामूली सी चीज है, ये पकड़ लेती है तो फिर चार चार छह छह बार दिन में चाय चाय सिगरेट। एक बार आगरा में मैंने मजाक किया, मैं कुछ समझा रहा था तो तीन चार आदमी चले गए नीचे।
तो मैंने देखा वो कहाँ गए, यहीं तो बैठे थे अभी, प्राइवेट मीटिंग थी। खैर मैं बोलने के बाद वो लोग जब आए तो हमने कहा तुम लोग कहाँ चले गए थे भाई? आ, कुछ नहीं महाराज जी। क्या कुछ नहीं, कहाँ गया था? चाय पीने गए थे। चाय पीने? अरे तो मैं समझा रहा था तो तुमने हमारे समझाने की इंपॉर्टेंस नहीं। नहीं वो तो है महाराज जी, वो एक बजे मैं चाय पीता हूं रोज। अरे चाय पीते हो पर इस समय तो मैं बोल रहा था, सुनना चाहिए था। अब मैं ऐसा नियम बनाने वाला हूं कि जो कोई चाय पिएगा वो मेरा पैर नहीं छू सकता। ऐसे मैंने मजाक में कहा। हाँ, कई लोगों ने तो डर के मारे चाय छोड़ दिया कि चरण स्पर्श नहीं मिलेगा गुरु के, नहीं पीते। एक देवी जी बैंक में काम करती थी, ऑफिसर थी बैंक में। वो कहती महाराज जी हाफ कप की परमिशन दे दीजिए। यहां पर वो बैठी है, हाफ कप की परमिशन दे दीजिए। तो हमने कहा देखो भाई, अगर तुम हाफ कप की परमिशन लोगे तो फिर फुल पीने लगोगे। वो तो अगर किसी चीज को त्यागा तब तो वो धीरे धीरे निकल जाएगा दिमाग से, और अगर थोड़ा भी टच रहा तो फिर आगे बढ़ जाएगा। है? तो संसार से मन हटा के भगवान में लगाओगे तो भी संसार में चूंकि लग चुका है अनंत जन्मों से, इसलिए भगवान से हटकर मन संसार में फिर आ जाएगा। तो फिर गुस्सा करोगे, गुस्सा, क्रोध आएगा, ए, क्या और गड़बड़ हो गई। क्रोध आया है तो वो मन का खास सेनापति है, हमारे दुश्मन का भाई है। ये, ये आ गया तो तो फिर सब बंटा ढार हो गया, साधना वाधना गई। फिर क्या करें, कल बताएंगे। लाडली लाल की।